नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। दोस्तों आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 14 सितंबर 2021 मंगलवार का दिन है और भाद्रपद शुक्ल पक्ष अष्टमी तिथि है। नक्षत्र की बात करें तो आज ज्येष्ठा है और अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के छत्तीस मिनट से लेकर दोपहर बारह बज के अड़तीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह पाँच बजकर छप्पन मिनट पे और चंद्रमा की जो स्थिति होगी वो होगी धनु राशि पे, यानी कि सुबह नौ बजकर छत्तीस मिनट पे वृश्चिक राशि से निकलकर धनु राशि में गोचर कर जाएंगे। आज का जो शुभ समय होगा वह रात्रि आठ बजकर दो मिनट से लेकर रात्रि नौ बजकर पंद्रह मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि के जातकों आज बड़ा उलटफेर होगा, क्योंकि आज कुछ चिंताएं आज आपको परेशान कर सकती है, या फिर नौकरी को लेकर जो चिंताएं थी, हालांकि ये चिंताएं अगर आपको परेशान करती है तो आपको यहाँ पर तालमेल बेहतर करना होगा, मेहनत ज़्यादा करनी होगी। मिथुन राशि के जातकों यदि आप मेहनत करते हैं तो उसका रिजल्ट आपको जरूर मिलेगा। नौकरी में जो प्रमोशन के योग बन रहे थे, अचानक रुकावटें आ सकती है, किसी कारण से थोड़ी सी परेशानियां आ सकती है, क्योंकि यहाँ पर बड़ा उलटफेर होगा। हालांकि जो आपके प्रतिद्वंदी हैं उनसे आगे बढ़ते नजर आएंगे। मित्रों का और ऑफिशियली कार्य करते समय अपने जहां स्टाफ के लोग हैं उनके साथ तालमेल बेहतर बना के चलना होगा। मिथुन राशि के को धन को लेकर चिंताएं हो सकती हैं। धन की यानी कोई बड़ी मुश्किलें अगर पहले से परेशान कर रही थी तो हालांकि इससे बाहर निकलने का मौका मिलेगा। अगर आपने पहले से धन निवेश किया हुआ तो अच्छा खासा मुनाफा देखने को मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों निश्चित तौर पर धन का मुनाफा के साथ साथ लॉटरी सट्टे में अगर आप ज़्यादा लगाने के सोच रहे हैं तो ज़्यादा ना लगाएं। अगर आपने पहले से शेयर मार्केटिंग के क्षेत्र में लगाया हुआ तो लाभ जरूर मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों अगर आप जमीन प्रॉपर्टी में पहले से आप अगर आपने लगाया हुआ है, निवेश किया हुआ है, पैसा लगाया तो उससे आपको जरूर लाभ देखने को मिलेगा। लेकिन यहाँ पर शेयर मार्केटिंग में भी लाभ होगा, लेकिन नए सिरे से पैसा ना लगाएं, जैसे कि लॉटरी सट्टा से दूरी बनाए रखें। हालांकि थोड़ा बहुत लगा सकते हैं, लेकिन ज़्यादा आप सोचें ना और किसी को उधार कर्जा ना दें। आपके द्वारा दिया हुआ कर्जा मिथुन राशि के तो पैसा डूबने का खतरा बना रहेगा, या फिर पैसे को लेकर चिंताएं हो सकती हैं आज के दिन। कुछ बात को लेकर उम्मीद जितनी आपने बनाई है उतनी आपको यानी कि धन की इनकम नहीं होगी, थोड़ी सी चिंताएं हो सकती है। रुका हुआ फंसा हुआ अगर धन प्राप्त करना चाहते हैं तो आज आपको मेहनत करनी पड़ेगी, मांगनी होगी, ताकि आपका 15% से लेकर 20% वापस पैसा मिल सके।
मिथुन राशि के को आज आपके पारिवारिक जीवन में यानी कि काफ़ी अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा और आज घर में एंजॉय करेंगे, काफ़ी खूबसूरत वक्त बिताने का प्रयास करेंगे। जो बिजनेस करते हैं उन्हें थोड़ी चिंताएं और कुछ सोच के साथ यानी कि कुछ आमदनी हालांकि ज़्यादा नहीं होगी, लेकिन थोड़ी चिंताएं परेशान कर सकती है। अपने व्यापार को बढ़ाने के बारे में, नई प्लानिंग के बारे में भी सोच सकते हैं। अपने परिवार की सलाह से कुछ प्लानिंग करें तो आपको सफलता मिलेगी, यह आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। मिथुन राशि के तो यदि आप कोई मित्र आपका वफादार है तो उनसे भी आपको राय ले सकते हैं, वो आपके काम के लिए आइडिया दे सकते हैं, तभी आपको कामयाबी मिलेगी। और आज उधार किसी को ना दें और ना ही किसी से लें। शेयर आदि मार्केट में पैसे निवेश करने से बिल्कुल भी ना लगाएं और बचें। और हो सके तो पहले से अगर आपने लगाया तो जरूर लाभ हो, लेकिन एक्सपर्ट से सलाह लें। कहीं पर भी निवेश करना चाहते हैं, चाहे ज़मीन प्रॉपर्टी में निवेश करना चाहते हैं, बिजनेस व्यापार में निवेश करना चाहते हैं, तो एक्सपर्ट से सलाह जरूर लें, कहीं पर भी पैसा लगाएं। स्वास्थ्य की बात करें तो मिथुन राशि के तो स्वास्थ्य वैसे तो ठीक रहेगा, लेकिन फिर भी थोड़ी बहुत परेशानियां आपको देखने को मिल सकती है। हालांकि यहाँ पर अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो स्वास्थ्य में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी, लेकिन सर्दी जुकाम की परेशानी हो सकती है या फिर जैसे कि वायरल बुखार वगैरह कुछ परेशानियां झेलनी पड़ सकती है। मिथुन राशि के तो कुछ शारीरिक तकलीफ होने के योग बनेंगे। खान पीन की चीज़ों पर विशेष ध्यान देना है, परहेज करना है, बाहर की चीज़ें ना खाएं, तैलीय चीज़ों से आपको दूरी बनाए रखना है मिथुन राशि के को। और पारिवारिक जीवन अगर कहा जाए तो पारिवारिक जीवन का जो माहौल होगा हालांकि ठीक है और आपके कहे अनुसार ही चलेंगे, लेकिन फिर भी जीवन साथी की बात करें तो जीवन साथी के साथ आज कुछ भरी मुश्किलों का, जो पहले काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा था, हालांकि उसमें बड़ा उलटफेर होगा। एक दूसरे के साथ यानी काफ़ी एंजॉय करेंगे, एक दूसरे का साथ मिलेगा, एक दूसरे के साथ काफ़ी ज़्यादा वक्त बिताने की कोशिश करेंगे। दोनों के मनमुटाव की स्थिति जो पैदा हो रही थी वो यानी कि मनमुटाव की स्थिति यानी अब पैदा नहीं होगी और एक बेहद अच्छा लाभ एक दूसरे को मिलेगा, एक दूसरे को साथ मिलता नजर आएगा। कुल मिला के कहा जाए तो काफ़ी अच्छा रहेगा और आपके घर के किसी सदस्य के स्वास्थ्य में खराब होने की भी संभावना बनी हुई है। संभव तो आज आपको भगवान श्री कृष्ण जी को पीले पुष्प अर्पित करें, इससे आपको लाभ जरूर देखने को मिलेगा। और हनुमान जी को मीठा पान चढ़ाएं, इससे आपके स्वास्थ्य में भी लाभ देखने को मिलेगा। हालांकि आप योगाभ्यास जरूर किया करें, अपने रूटीन में शामिल करें। सूर्योदय को एक लोटा जल दे तो उत्तम सेहत का लाभ मिलेगा। पार्टनरशिप में अगर आप मिथुन राशि के तो बिजनेस व्यापार करते हैं तो पार्टनरशिप में आज आपको बड़ा उलटफेर देखने को मिलेगा, बड़ा धन लाभ हो सकता है। कुछ आपके रुके हुए तमाम कार्य या रुके हुए धन प्राप्ति हो सकते हैं। पार्टनरशिप में आप नई ऊंचाइयों को छुएंगे, लेकिन यहाँ पर पारदर्शिता रखनी होगी, एक दूसरे के प्रति भरोसा और विश्वास बनाए रखने की जरूरत है ताकि आप लोगों के बीच किसी भी तरह की कोई भी परेशानी का सामना न करना पड़े।
मिथुन राशि के जातकों, निश्चित तौर पर अगर बात करें तो देखिए, प्रेम जीवन की बात करें तो यहाँ पर लव पार्टनर के साथ कुछ मतभेद स्थितियां बन सकती है, कुछ दूरियां बन सकती है, किसी बात को लेकर अनबन की स्थिति हो सकती है, थोड़ा सा आपको ध्यान रखना होगा। ऐसे ही आपको उनके साथ विवाद नहीं खड़ा खड़ा करना होगा, उनकी बातों को समझना होगा, उनके मान सम्मान करना होगा, उनकी ज़रूरतों को, चीज़ों को पूरे करने की कोशिश करनी होगी। जो आपने वादा किया उसे पूरा करें। तीसरे पक्ष की वजह से कोई भी परिवर्तन आ सकता है, थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान दें। तीसरे पक्ष को, यानी अगर कोई तीसरा पक्ष दखल अंदाजी करता है तो तुरंत प्रतिक्रिया देने की कोशिश करें। स्टूडेंट की बात करें तो पढ़ाई लिखाई पर फोकस बना रहेगा, पढ़ा हुआ लिखा हुआ याद रहेगा, लेकिन थोड़ा सा घूमने फिरने से बचना होगा मिथुन राशि के। जितना ज़्यादा पढ़ाई पर फोकस करेंगे उतना आपके लिए अच्छा रहने वाला है। पढ़ाई से संबंधित किसी भी प्रकार की लापरवाही ना करें। दोस्तों के साथ घूमने फिरने से बचना होगा। पढ़ाई पे आप पूरी तरह से ध्यान दें, अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मेहनत करें, इसका आपको लाभ जरूर मिलेगा। मिथुन राशि के को निश्चित तौर पे कहा जाए तो कुछ ऐसे कार्य जो काफ़ी समय से पेंडिंग थे, अधूरे थे, उन कामों में भी आपको लाभ मिलेगा। हर कार्य में, हर यानी कि क्षेत्र में भी कामयाबी मिलेगी। जो काम अभी तक नहीं हो पा रहा था उस काम में आपको कामयाबी मिलेगी आप आज, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। जितना मेहनत करेंगे उसी के अनुसार लाभ मिलेगा। मिथुन राशि के जातकों आज के दिन मिथुन राशि के जातकों दोस्तों का भी सहयोग प्राप्त होगा। दोस्तों के साथ तालमेल बेहतर बना के चलना होगा आज के दिन, और पढ़ाई लिखाई पर पूरी तरह से फोकस करना होगा। विदेश की यात्राएं कर सकते हैं। विदेश की यात्राएं करते समय अपने अतिरिक्त यानी आपको सावधानी बरतनी है, अपने कीमती चीज़ की देखरेख जरूर करें। कोई कोर्ट कचहरी का मामला अगर चल रहा था तो एक समय आपको कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। कुछ शत्रु, कुछ विरोधी आपके कामों में अड़चन आज के दिन डाल सकते हैं। तो मिथुन राशि के जातकों आज आपको सावधानी बरतनी है, आज आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी। नौकरी में आज प्रमोशन रुक सकता है किसी कारणवश, और आप तमाम यानी जो आपके बॉस हैं, वरिष्ठ अधिकारी, उनके साथ तालमेल बेहतर बना के चलेंगे तो काफ़ी अच्छी स्थितियों का निर्माण होगा। और सामाजिक क्षेत्र में भी आप कुछ लोगों के बीच बने रहेंगे, मान सम्मान प्राप्त करेंगे, लोगों के साथ उठना बैठना आपका हो सकता है, बड़े लोगों के साथ आपकी जान पहचान हो सकती है। तो मिथुन राशि के को आज आपका शुभ रंग रहेगा यहाँ पर हरा, भाग साथ निभा रहा आपका तकरीबन सेवेंटी एट परसेंट। तो दोस्तों मिथुन राशि के जातकों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इसे शेयर करिए। जय शनिदेव।